हमने मुप्त रासन वाली योजना यहां जो मेरे गरीब परिवार के भाई बैन है मोदी जो मुप्त रासन बेचता है वो मिलता है ना मुप्त रासन मिलता है ना समय पर मिलता है ना अच्छी कॉलिटी का मिलता है ना गरीब क्या पेट भरता है का ने भरता है गरीब के घर का चुला जलता है और इसलिए मोधी को आथिरवाद मिलता है और इसलिए मोधी ने कहा है ये गरीब को राशन वाली योजना अगले पाँच साल के लिए आगे बढ़ा दी जाएगी साथियों हम हर गर तक नल से जल पहुँचाने के लिए भी तेजी से काम कर रहे हम गाओं गाओं में मैला स्वयम सहायता समूओं को मदद दे रहे हैं कि हमारी बेने लगपति दीदी बने हैं मैं डेश भर मैं तीन करोड लगपती दीदी बनाने के लिए काम कर रहा हूँ गाओं गाओं लगपती दीदी बनेगी लेकिन साथियों को इंडी घटबंदन के ब्रस्टा चारियों को ये पसन नहीं आरहा इन लोगों के पास हमारे संकल्पों, हमारी सिद्धियां, हमारी नीती, हमारी निष्टा के जवाब में कुछ नहीं है इसलिए इंडी गडबंदन के लोगों ने अब मोदी पर हमले और बढ़ा दिये इंडी गडबंदन के ये परिवारवादी कहते हैं कि इनकी लड़ाई विचारदारा की लड़ाई है अगर ये वाग कई विचारदार की लड़ाई है तो इंडी गडबंदन वाले जरा कांत खोल करके सुनलो पैर जमीन पर आजाएंगे आपकी विचारदारा इंडी अलाइंस की विचारदारा फेमिली फस्थ है परिवार प्रथम है मोदी की विचारदारा है नेशन फर्थ राष्ट प्रथम ये लोग जिर्व अपने परिवार के लिए ही जीते हैं और मोदी भारत के हर परिवार के लिए खड़ता है खपता है ये परिवार पादी अपने बेटे बेटियों नाती पोतों बाई बतीजों उनके भविचे के लिए उनके फिचर की सोते हैं ये इंडी गड़बंदन भी इसलिए बनाया गया है लेकिन मोदी देश की एक करोड़ों बेटे बेटियों का बहतर भविच बनाने के लिए ड़टा हुआ है इसलिए इंडी गड़बंदन के परिवारवादी कहते हैं उनका लक्ष एक है मोदी को हटाना है जबकि मोदी का लक्ष है भारत को तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाना है भारत को विख्षित बनाना है इन्होंने अपने बच्चों के लिए ये महल बनाये हैं जबकि मोदी ने अपने गरीब से गरीब परिवार के बच्चों के लिए पक्के घर बनाये हैं परिवार वादियोंने सत्ता में रहते हुए अपने परिवार की गरीबी हटाई है मोदी के सेवा काल में पचीश करोड परिवार जनों ने खुद को गरिवी से बाहर निकाला है इसलिए मैं कहता हूँ साथियों इसलिए मैं कहता हूँ मेरा भारत मेरा परिवार मेरा भारत मेरा भारत मेरा परिवार मेरा भारत मेरा परिवार मेरा भारत मेरा परिवार और यही बात इन परिवार बादियों को खटक रही है लेकिन मैं देख रहा हूँ कल से ही देश का हर गरीब हर किसान